नमस्कार दोस्तों, फिर एक बार स्वागत है आपका आपके अपने Vaastulabh में। दोस्तों, दक्षिणावर्ति शंख का घर में होना बहुत ही शुभ माना जाता है। यह आध्यात्मिक दृष्टि से तो महत्वपूर्ण है ही, और वास्तु के हिसाब से भी माना जाता है कि इस शंख को घर में रखने से पॉजिटिव एनर्जी आती है। दोस्तों, शंख तीन प्रकार के होते हैं, दक्षिणावर्ती, वामावर्ती और मध्यावर्ती। इन तीनों में सबसे दुर्लभ दक्षिणावर्ति शंख माना जाता है। दोस्तों, जिस घर में यह शंख रहता है वह कभी भी धन धान्य से रिक्त नहीं रहता। भगवान विष्णु का आयुध होने के कारण यह अत्यंत मंगलकारी है। जिस परिवार में विधि विधान के साथ इसकी स्थापना की जाती है वहाँ भूत, प्रेत, पिशाच और नकारात्मक शक्तियों का प्रवेश नहीं होता है। दोस्तों, माना जाता है कि शत्रु पक्ष कितना भी बलशाली क्यों न हो, इसके प्रभाव से हानि नहीं पहुंचा पाता। इतना ही नहीं, इसके प्रभाव से दुर्घटना, मृत्यु भय, चोरी आदि से भी रक्षा होती है। दोस्तों, दक्षिणावर्ति शंख के प्रयोग से जो सफलता मिलती है वह आश्चर्यजनक रूप से अद्वितीय है। धन वर्षा करने और सुख समृद्धि प्रदान करने में इसकी कोई तुलना नहीं है। दोस्तों, माँ लक्ष्मी के प्रयोगों में दक्षिणावर्ति शंख का प्रयोग ही सर्वाधिक उपयोगी उपाय है। इसके प्रयोग से माँ लक्ष्मी की कृपा आप पर सदा बनी रहती है। दक्षिणावर्ति शंख को देवी लक्ष्मी के साथ प्रकट हुआ माना जाता है। दोस्तों, समुद्र मंथन से प्राप्त चौदह रत्नों में शंख माता लक्ष्मी का सहोदर भाई है। अतः जहाँ शंख है वहाँ माँ लक्ष्मी का वास है। स्वर्गलोक में भी अष्ट सिद्धियों और नवनिधियों में भी शंख का स्थान महत्वपूर्ण है। धार्मिक कार्यों, अनुष्ठान, साधना, तांत्रिक क्रियाओं में भी शंख का प्रयोग हमेशा से फलदायी माना जाता रहा है। इस तरह दोस्तों, आप भी अपने घर में दक्षिणावर्ति शंख रखें और भरपूर लाभ उठाएं। धन्यवाद।